बात फरीदाबाद की करते हैं। सेक्टर तीन इलाके में नहर किनारे बने प्लास्टिक के कट्टों के गोदाम में बीती रात आग लग गई थी। सूचना मिलने पर मौके पर पहुँची फायर ब्रिगेड की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। आपको बता दें कि गोदाम में रखा हुआ पूरा माल जलकर खाक हो गया। पुलिस के मुताबिक किसी नशा करने वाले व्यक्ति ने इस घटना को अंजाम दिया है। हालाँकि इस मामले में भी जाँच की जा रही है, लेकिन भारी नुकसान होने की संभावना जताई गई है। और आपको बता दें कि कई घंटों की मशक्कत के बाद फायर ब्रिगेड की तरफ से इस आग पर काबू पाया गया था। तो फरीदाबाद में आपको बता दें कि आग लगी थी ये गोदाम में, प्लास्टिक के कट्टे यहाँ पर बनाए जाते हैं जिसमें कि आग लगी है और इसके पीछे की वजह बताई जा रही है कि किसी शरारती तत्व ने ये आग लगाई है। हालाँकि पुलिस की तरफ से अभी जांच की जा रही है, लेकिन जो गोदाम का मालिक है उसे काफी नुकसान हुआ है।